भारतीय टीम T20 world cup में अपने अभियान की शुरुआत 5 तारीख को आयरलैंड के खिलाफ मुकाबले से करने वाली है, लेकिन उससे पहले भारतीय टीम ने बांग्लादेश के खिलाफ अभ्यास मैच खेल लिया है और उस मुकाबले में एक बड़ी जीत भी हासिल कर ली है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस अभ्यास मैच से भारतीय टीम क्या वो की pointers लेके जाएगी जो T20 world cup के अभियान में भारतीय टीम की मदद करने वाले हैं। बांग्लादेश के खिलाफ मुकाबले में हमने जो सबसे पहली चीज नोटिस करी वो थी स्लो पिच, जिसको लेकर पहले भी बात की जा रही थी कि यूएसए और वेस्टइंडीज की जो पिचेस होने वाली हैं वो डैम पिचेस होंगी, वो धीमी विकेटें होंगी। यहां पर स्पिनर्स का बोलबाला देखने को मिलेगा, बल्लेबाजी आसान नहीं होगी और वो हमें पहले ही ओवर में देखने को मिला जब बांग्लादेश की तरफ से पहला ओवर स्पिनर डालने आया और रोहित शर्मा ने पहला ही जो शॉट लगाया वो ओवर कवर्स लगाया, जिसमें आउटफील्ड, पिच सब कुछ स्लो दिखी। यानी आपको पता लग जाएगा इससे कि पूरे विश्व कप में इस बार डैम पिचेस देखने को मिलेंगी और भारतीय टीम की तैयारी भी लगभग वैसी ही रहने वाली है। और इसीलिए शायद जो चयन हुआ है 15 सदस्यीय टीम का, उसमें आपको स्पिनर्स का बोलबाला देखने को मिल रहा है और जो मीडियम पेसर्स हैं ऑलराउंडर यूनिट में, चाहे वो हार्दिक पांड्या हो चाहे वो शिवम दुबे हो, इसलिए दोनों को जगह दी गई है और शायद हो सकता है दोनों को प्लेइंग 11 में भी जगह दी जाए। दूसरा सबसे बड़ा पॉइंटर है ऋषभ पंत की वापसी। ऋषभ पंत भारतीय टीम की जर्सी में लगभग 500 दिन बाद देखने को मिले थे और क्या शानदार वापसी करी है। भले ही अभ्यास मुकाबला हो लेकिन कॉन्फिडेंस यहां से ऋषभ पंत को जरूर मिलकर जाएगा। तीसरा, भारतीय टीम के वाइस कैप्टन हार्दिक पांड्या की परफॉर्मेंस। आईपीएल हार्दिक पांड्या का कुछ खास अच्छा गया नहीं है, चाहे वो खिलाड़ी के तौर पर देखें चाहे वो कप्तान के तौर पर देखें। हार्दिक पांड्या की लेकिन वापसी भारतीय टीम की जर्सी में शानदार रही है। कल उन्होंने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी भी करी, 3 हैट्रिक छक्के भी लगाए। वहीं अगर गेंदबाजी की बात करें तो वहां पर अर्शदीप सिंह, जिनका आईपीएल कुछ खासा अच्छा गया नहीं, एवरेज आईपीएल था, लेकिन कल अर्शदीप की वो जो अंदर आने वाली डिलीवरीज थी, वो जो स्विंगिंग डिलीवरीज थी, उसने कहीं ना कहीं बांग्लादेशी बल्लेबाजों की कमर को तोड़ दिया और अर्शदीप के भी कहीं ना कहीं भारतीय टीम के कप्तान को, वाइस कैप्टन को, टीम मैनेजमेंट को एक कॉन्फिडेंस दिया है कि आप टीम में अर्शदीप सिंह को जगह देकर आप प्लेइंग 11 में खिला सकते हैं। जसप्रीत बुमराह हमें पता है कितने बड़े गेंदबाज हैं और उनकी भी गेंदबाजी शानदार रही है। स्पिन डिपार्टमेंट शायद एक बड़ा कंसर्न हो सकता है। कुलदीप यादव ने ठीक ठाक गेंदबाजी की, यूजी चहल ने ठीक ठाक गेंदबाजी की, लेकिन जो आपका छठा बॉलिंग विकल्प है वो है शिवम दुबे। उनकी गेंदबाजी कल भले आपने टेलेंडर्स के 2 विकेट उनके खाते में देखे होंगे, लेकिन शायद गेंदबाजी उतनी अच्छी नहीं रही है। अगर आप शॉर्ट पे डिलीवरीज डालेंगे तो शायद आपको मार पड़ने वाली है। तो जो छठा बॉलिंग ऑप्शन होने वाला है कप्तान रोहित शर्मा के पास, वो थोड़ा सा उनकी चिंता बढ़ा सकता है। ये कुछ pointers थे जो कप्तान रोहित शर्मा अपने मेन मुकाबले से पहले नोट करके जाएंगे। अब देखने वाली बात होगी कि क्या शिवम दुबे और हार्दिक पांड्या दोनों को प्लेइंग 11 में जगह मिलती है या नहीं, और जो प्लेइंग 11 होगी उसमें अर्शदीप जसप्रीत बुमराह के साथ शुरू करने वाले हैं या मोहम्मद सिराज। अब इस पर आपका क्या मानना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और स्पोर्ट्स और T20 world cup से जुड़ी तमाम अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे channel sports live ABP live को।